Hello friends, welcome all of you in quality and facts. दोस्तों, आज से हम Comparative Politics का पूरा सिलेबस कवर करने की यहाँ पे कोशिश करेंगे और आज उसका हम lecture 1 लेके आए हैं। और lecture 1 के अंदर हम देखने वाले हैं meaning, evolution, nature and scope of Comparative Politics। तो एक चीज़ सबसे पहले मैं आपके दिमाग से क्लियर कर दूँ, Comparative Politics काफ़ी लोगों को हवा लगता है। मतलब अब मैक्सिमम लोग मुझसे कहते हैं कि सर Comparative Politics में बहुत प्रॉब्लम आती है, समझ ही नहीं आता है उसके अंदर हमने क्या पढ़ना है, उसको कैसे पढ़ना है, किस तरीके से वहाँ से क्वेश्चन आएँगे। तो जैसे जैसे हमारा ये कोर्स आगे बढ़ता रहेगा आपको हर एक पॉइंट, हर एक चीज़ को समझाने की कोशिश करूँगा। और Comparative Politics मुझे नहीं लगता है कि बहुत ज़्यादा टफ है। Comparative Politics हालाँकि इसकी जो थ्योरीज और अप्रोचेज है वो थोड़ी सी टफ है, क्योंकि जब हम कंपैरेटिव मेथड पढ़ते हैं, क्योंकि Comparative Politics जब हम पढ़ते हैं तो किसी चीज़ को कंपेयर करने की उसमें हम कोशिश करते हैं और एक बेस्ट मेथड को हम ढूँढने की कोशिश करते हैं। ठीक है, तो यहाँ पे जब हम, आ, कोर्स को आगे बढ़ाते जाएँगे तो आपको सारे के सारे जो भी आपके डाउट है वो क्लियर होते जाएँगे। सो, सबसे पहले मीनिंग ऑफ Comparative Politics। दोस्तों, तुलनात्मक राजनीति का अर्थ उन प्रत्येक राजनीतिक, सामाजिक, सांस्कृतिक तथ्यों के अध्ययन से है जो किसी न किसी रूप में राजनीतिक संरचनाओं या संस्थाओं की संरचना, उसके स्वरूप और उसकी कार्यप्रणाली को प्रभावित करते हैं। माइकल कर्टिस के अनुसार तुलनात्मक राजनीति राजनीतिक संस्थाओं की कार्यप्रणाली और राजनीतिक व्यवहार में पाई जाने वाली महत्वपूर्ण नियमितताओं, समानताओं, अंतरों से संबंधित है। सामान्य शब्दों में तुलनात्मक राजनीति विश्व के विभिन्न देशों की सामाजिक, आर्थिक और व्यवहारिक गतिविधियों का तुलनात्मक अध्ययन है। अब दोस्तों, आप ये, आपको तो ये पता होगा कि एरिस्टोटल को फादर ऑफ Comparative Politics कहा जाता है, क्योंकि उन्होंने क्या किया था, उन्होंने 158 देशों के संविधानों का अध्ययन किया था। अब उसके पीछे बेसिक कारण क्या था? उसके पीछे कारण ये था कि एथेंस जिस राज्य के अंदर एरिस्टोटल रहते थे वहां पे आए दिन क्रांतियां हो जाती थी। क्रांतियों का मतलब है कि संविधानों का वहां पे परिवर्तन हो जाता था। जैसे पहले मोनार्की थी तो मोनार्क का एक प्रकार का जो संविधान है वो राजा उसको तय करता था। वहां से फिर डेमोक्रेसी आ जाती थी, दैट्स मीन वहां पे क्रांति चलती रहती थी, कोई भी स्टेबल वहां पे शासन व्यवस्था स्थापित नहीं हो पाई थी। ठीक है, और जिसके कारण क्या है, हमेशा युद्ध होते थे, लोगों की जान मान, माल की हानि होती थी और पॉलिटिकल स्टेबिलिटी नहीं थी।
एरिस्टोटल ने क्या किया? एरिस्टोटल ने सोचा कि अगर हम इस तरीके से कंपैरेटिवली स्टडी करेंगे कि किस देश की शासन प्रणाली अच्छी है और किस देश में किस प्रकार की शासन प्रणाली अपनाई गई है और क्या-क्या उन देशों के अंदर उसके पॉजिटिव पॉइंट रहे हैं और क्या-क्या उसके नेगेटिव पॉइंट रहे हैं। जब उस तरीके से एरिस्टोटल ने इन सब चीज़ों को पढ़ना शुरू किया, एक सौ अट्ठावन देशों के संविधानों को जब उन्होंने पढ़ा, तो उसके बाद उन्होंने कहा कि polity is the best method of governance, यानी शासन का जो सबसे अच्छा रूप है वो पॉलिटी है। तो वो उन्होंने उस तरीके से निकाला। तो उन्होंने बेसिकली क्या किया था, उन्होंने इंस्टीट्यूशन का कंपैरिजन किया था, जो कि परंपरागत अध्ययन पद्धति आप जिसको कह सकते हैं। उन्होंने क्या किया था, एक सौ अट्ठावन जो देश थे, एक सौ अट्ठावन देशों के इंस्टीट्यूशंस का, जैसे यहाँ पे जो फॉर एग्जांपल ये आपकी एग्जीक्यूटिव है इंडिया की, उसी तरीके से उन्होंने एग्जीक्यूटिव देखी ब्रिटेन की। अब जस्ट मैं उन्होंने नहीं देखी, मैं आपको एग्जाम्पल दे रहा हूं। तो उन्होंने क्या है, इंस्टीट्यूशनल अध्ययन किया, इसे कानूनी और आप कह सकते हैं कानूनी उपागम, कानूनी संस्थागत उपागम, तो ये एरिस्टोटल का था। अब माइकल कर्टिस यहाँ पे आप देख पा रहे हैं, तो इसमें क्या है, इन्होंने व्यवहारवाद के बाद Comparative Politics में कुछ चेंज आया है, ठीक है। पहले तो इंस्टीट्यूशनल था, लीगल था, औपचारिक जिसको जिसको आप कह सकते हैं, उस तरीके की स्टडी होती थी, लेकिन व्यवहार की स्टडी ये 1950 के बाद जुड़ी है और ये चीज़ बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। और यहीं पे मैं आपको एक चीज़ क्लियर करना चाहता हूं कि अगर आपको राजनीति शास्त्र, आपको Political Science का मास्टर बनना है, Political Science को समझना है और आप चाहते हो कि आगे चल के आप उसको पढ़ा भी पाओ अच्छे से, तो तुलनात्मक राजनीति इस चीज़ का बेस है। तुलनात्मक राजनीति के बिना आप राजनीति को नहीं समझ सकते हैं, इसलिए आपको इसको डिटेल में समझना पड़ेगा। ये तो सिंपली यहाँ पे अगर मैं अर्थ की बात करूँ तो अर्थ का मतलब यही हुआ कि जो डिफरेंट डिफरेंट कंट्रीज़ है वहाँ के economic, political, social and cultural जो इंस्टीट्यूशंस है उनका कंपैरेटिवली अध्ययन या स्टडी करना ही Comparative Politics कहलाता है। इवोल्यूशन ऑफ Comparative Politics, अब इसको मैंने स्टेजेस के अंदर डिवाइड यहाँ पे किया है। Comparative Politics का जो पहला चरण है, पहले ही आपको बता चुका हूँ, ये एरिस्टोटल की राजनीतिक पद्धति में दिखाई दे, देता है, जब उन्होंने एक सौ अट्ठावन देशों के संविधानों का तुलनात्मक अध्ययन किया था, ठीक है। और अरस्तु ने राजनीति शास्त्र को अन्य सामाजिक शास्त्रों से पृथक कर एक स्वतंत्र शास्त्र का स्थान प्रदान किया। अरस्तु क्योंकि एक श्रेष्ठ राज्य की तलाश कर रहा था जिसमें एक निश्चित और स्थायी राज्य की स्थापना की जा सके। अरस्तु द्वारा किए गए शुरुआती अध्ययन को संस्थानिक तुलना भी कहा जाता है, क्योंकि इसमें किसी भी प्रकार का व्यावहारिक अध्ययन नहीं किया गया था, ओनली इंस्टीट्यूशंस की ही वहाँ पे व्याख्या की गई थी। तुलनात्मक राजनीति का विकास मैकियावेली और पुनर्जागरण के युग में भी माना जाता है। इस युग की मान्यता थी कि राज्य पैदा नहीं हुआ बल्कि उसका निर्माण किया गया है। तो मैकियावेली ने ही कहा था सबसे पहले कि राज्य का निर्माण कहा गया है, किया गया है। और उसके बाद आप देखते हो Hobbes, Locke, Rousseau, social contract theory उन्होंने दी, बहुत सी थ्योरी उसके बाद आई, ठीक है। और मैकियावेली ने भी एक श्रेष्ठ राज्य की तलाश करने की कोशिश की, जिसके लिए उसने कई प्रकार के सरकारों का तुलनात्मक अध्ययन किया है। उसके बाद आप देखते हो मॉन्टेस्क्यू। मॉन्टेस्क्यू जैसे लेखकों ने हमें राजनीति के तुलनात्मक अध्ययन के उदय के तत्व इनके चिंतन में हमें देखने को मिलते हैं। इन्होंने ही सबसे पहले सेपरेशन ऑफ पावर का सिद्धांत दिया, जो कि आप अमेरिका के संविधान की एक प्रमुख विशेषता है, वो आप इसमें देख सकते हैं। सेकंड फ़ेज़, फ़र्स्ट फ़ेज़ के अंदर आपने देख लिया एरिस्टोटल है, मैकियावेली है, मॉन्टेस्क्यू है। और सेकंड स्टेज जो आपका है, इसको आप आधुनिक युग में तुलनात्मक राजनीति का विकास कह सकते हैं, क्योंकि आधुनिक काल वैसे मैकियावेली से शुरू हो जाता है। मैकियावेली के बाद कौन-कौन इसमें जो चिंतक है वो हम देखेंगे। आधुनिक राजनीति शास्त्र का विकास और आरंभ 1908 से माना जाता है। 1908 में ग्राहम वलास की जो पुस्तक है ह्यूमन नेचर इन पॉलिटिक्स प्रकाशित हुई। इस पुस्तक ने तुलनात्मक राजनीति की आधुनिक युग की शुरुआत की। ग्राहम वलास के बारे में मे भी आपने थोड़ा बहुत पढ़ा होगा। वेस्टर्न थॉट के अंदर जो मैंने 55 मेजर थिंकर कवर किए हैं, उसके अंदर ग्राहम वलास को मैंने अच्छे से इनके जो बुक्स है, इनके कॉन्सेप्ट है वो कवर किए हैं। और ग्राहम वलास आपके सिलेबस में एज अ थिंकर नहीं लगे हैं, लेकिन मोस्ट इंपॉर्टेंट थिंकर है। ग्राहम वलास साइकोलॉजिकल थिंकर है। इन्होंने कहा कि किस प्रकार से साइकोलॉजी राजनीति को प्रभावित करती है, लोगों की जो मनोदशा होती है, एक जो नेता होता है उसकी जो मनोदशा होती है, उसकी जो साइकोलॉजी है वो भी देश को प्रभावित करती है। हिटलर का एग्जाम्पल आप देख लीजिए, हिटलर की मनोदशा ने किस प्रकार से पूरे विश्व को प्रभावित किया। तो ये ग्राहम वलास ही थे जिन्होंने ह्यूमन नेचर की बात की कि ह्यूमन नेचर के कारण किस प्रकार से पॉलिटिक्स प्रभावित होती है, और ह्यूमन नेचर का तुलनात्मक अध्ययन करना बहुत ज़्यादा जरूरी है। तो ग्राहम वलास 1908 से आप सेकंड स्टेज की यहाँ पे नींव देख सकते हैं।
और दोस्तों 1908 में ही आर्थर वेंटले की पुस्तक द प्रोसेस ऑफ गवर्नमेंट प्रकाशित होती है। नाम से ही आपको पता लग रहा है द प्रोसेस ऑफ गवर्नमेंट, यानी गवर्नमेंट किस प्रकार से कार्यप्रणाली करती है, किस प्रकार से प्रोसेस करती है, किस प्रकार से फंक्शन करती है। यहाँ की गवर्नमेंट में भी अलग तरीके से प्रोसेस करती है क्योंकि इंडिया की सिचुएशन अलग है। अमेरिका की गवर्नमेंट कुछ और तरीके से प्रोसेस करती है क्योंकि वहाँ की economic, social and cultural process, cultural जो वहाँ का आ, सिस्टम है वो अलग है। तो यहाँ पे भी कहीं ना कहीं तुलनात्मक तरीके से आधुनिक दृष्टिकोण अपनाने की उपयोग इसमें जो प्रयोग किया गया। और दोस्तों इन दोनों पुस्तकों के प्रकाशन में तुलनात्मक राजनीति का आधुनिक दृष्टिकोण रखा गया था। उसके बाद आप देखते हो चार्ल्स मेरियम। चार्ल्स मेरियम, इन्हें व्यवहारवाद का बौद्धिक जनक भी कहा जाता है। बौद्धिक जनक मतलब इन्होंने एक आइडिया दिया था कि बिहेवियरल स्टडी की जानी चाहिए। हालांकि इसे डेविड ईस्टन ने आगे बढ़ाया और व्यवहारवाद का पिता डेविड ईस्टन को कहा जाता है, लेकिन बौद्धिक जनक चार्ल्स मेरियम को कहा जाता है। उसके बाद आप जॉर्ज कैटलिन को देखते हैं, ये भी एक व्यवहारवादी चिंतक है। राइस, फ्रैंक केंट आदि विचारकों ने राजनीति शास्त्र का आधुनिकीकरण करने में महत्वपूर्ण योगदान दिया है। इस चरण में तुलनात्मक राजनीति के क्षेत्र में राजनीतिक आधुनिकीकरण सेकंड फेज के अंदर, ये पॉलिटिकल मॉडर्नाइजेशन यानी मॉडर्न थॉट हो रहे हैं लोगों के या नहीं हो रहे हैं। मॉडर्न का मतलब ये नहीं है कि मॉडर्न गैजेट उठा लिए, टीवी, फ्रिज, ये मॉडर्नाइजेशन का मतलब होता है कि आपकी साइकोलॉजी, आपका जो दिमाग है, आपकी सोचने की प्रक्रिया है राजनीति के क्षेत्र में, ऐसे नहीं, राजनीति के क्षेत्र में आप उस प्रकार के लिबरल आइडिया अपना रहे हो जिसमें सभी लोगों का भला हो रहा है, उसको कहा जाता है राजनीतिक आधुनिकीकरण। तो ये सेकंड फेज के अंदर आता है। उसके बाद पॉलिटिकल एनालिसिस, राजनीतिक विश्लेषण। अभी देखते होंगे आप टीवी पे कई डिबेट आती है, दिल्ली के इलेक्शन हो रहे हैं, या फिर आप देखते हैं अभी जो बंगाल इलेक्शन जो रिसेंट आप देख सकते हैं, तो उसका विश्लेषण किया जाता है जिसे राजनीतिक विश्लेषण कहा जाता है कि किस पार्टी को कितनी सीटें मिल सकती है, क्यों मिलेगी सीटें, क्या क्या उन्होंने मुद्दे उठाए हैं, ठीक है। और ये तो हो गया इंटरनल। जब एक्सटर्नल की हम बात करें राजनीतिक विश्लेषण की, तब हम देखते हैं अमेरिका किस प्रकार का बिहेव, बिहेव अंतर्राष्ट्रीय राजनीति में कर रहा है, इंडिया किस प्रकार का बिहेव कर रहा है साउथ एशिया के अंदर। तो ये एक आप कह सकते हैं राजनीतिक विश्लेषण इसी युग में शुरू हुआ। उसके बाद राजनीतिक समाजशास्त्र, जिसे पॉलिटिकल आप सोशोलॉजी कह सकते हैं, पॉलिटिक्स और सोशोलॉजी यानी समाजशास्त्र और राजनीति का जो एक गठबंधन है उसको यहाँ पे समझा गया। और उसके बाद अंतर्राष्ट्रीय राजनीति से संबंधित कई नई अवधारणाओं का क्या है, विकास होता है सेकंड स्टेज के अंदर।
और प्रथम विश्व युद्ध 1914 में शुरू होने वाले इस युद्ध ने गुणात्मक राजनीति के क्षेत्र में एक नया अध्याय जोड़ा। यहाँ पे गुणात्मक आप समझ रहे हो, गुणात्मक का मतलब होता है क्वालिटेटिव। इससे पहले क्या क्वांटिटेटिव स्टडी के ऊपर ज़्यादा फोकस किया जाता था कि इंडिया की जो आ, आप सॉरी आपकी जो अमेरिका की जो कांग्रेस है वहाँ पे कितने प्रतिनिधि है, कहाँ कहाँ से प्रतिनिधि चुन के आ रहे हैं, कितनी उनकी कॉन्स्टिट्यूएंसी है, मतलब गुणात्मक आधार, पहले क्या है क्वांटिटेटिव आधार पर, ठीक है, संख्यात्मक आधार पे पूरा का पूरा एनालिसिस किया जाता था। लेकिन अब इसमें क्या है, सेकंड वर्ल्ड वॉर के बाद क्वालिटी के ऊपर फोकस किया जाने लगा कि किस देश के नागरिक कितने खुश है सरकार से, मतलब क्वालिटी की बात होने लगी। थर्ड फेज दोस्तों, दूसरा विश्व युद्ध उन्नीस सौ उनतालीस में शुरू होने वाले इस युद्ध में तुलनात्मक राजनीति के लिए एक नया अध्याय जोड़ा गया। उन्नीस सौ उनतालीस में जो ये दूसरा विश्व युद्ध होता है, यहाँ से Comparative Politics का जो एरा है वो बिल्कुल चेंज हो जाता है, उसका जो फोकस है, उसका जो कार्य क्षेत्र है वो बिल्कुल चेंज हो जाता है। दूसरे विश्व युद्ध के द्वारा तुलनात्मक राजनीति को विषय का आधार बनाने का कार्य निम्नलिखित विद्वानों ने किया। यानी 1945 के बाद आप देख सकते हैं कौन-कौन वो चिंतक है जिन्होंने Comparative Politics में अपना योगदान दिया है। तो सबसे पहले व्यवहारवाद के जनक डेविड ईस्टन, उसके बाद आमंड एंड कॉलमैन, आपने politics of developing areas book पढ़ी होगी डेफिनेटली, तो उसके अंदर क्या है, Comparative Politics की नींव इन्होंने रखी, पॉलिटिकल कल्चर की इन्होंने वहाँ पे बात की, सोशलाइजेशन की बात इन्होंने की कि कौन-कौन से तत्व Comparative Politics में होने चाहिए जो राजनीति को क्या है एक विज्ञान बना सकता है, ठीक है। उसके बाद कार्ल ड्यूश, कम्युनिकेशन की इन्होंने बात की कि किस प्रकार से कम्युनिकेशन के द्वारा देशों के अंदर आप स्थायित्व बना सकते हैं। G B Powell, Harold Lasswell, Robert Dahl, Edward Shils, David Apter, Lucian Pye, Myron Weiner. और दोस्तों आपको एक सलाह दूंगा कि अगर आप इन थिंकर्स के नोट्स बना ले, इनके मेजर आइडिया क्या है, इनका टाइम पीरियड क्या है, इनकी बुक्स क्या है, तो वो आपके लिए बहुत ज़्यादा यूजफुल रहेगी, क्योंकि डायरेक्टली आपसे मे बी ना पूछा जाए कि ये थिंकर किससे रिलेटेड है, लेकिन उनके, अ, मतलब जो कंट्रीब्यूशन के बारे में डेफिनेटली पूछा जा सकता है। तुलनात्मक राजनीति का तीसरा चरण अत्यंत महत्वपूर्ण है, क्योंकि इसी चरण में राजनीति का व्यवहारिक अध्ययन शुरू हुआ, जिसमें मूल्य मुक्त राजनीति की बात की गई थी और राजनीति को तुलना के माध्यम से एक वास्तविक विज्ञान बनाने का लक्ष्य रखा गया था। और दोस्तों आपको एक सजेशन अभी मैं करूंगा इस वीडियो को खत्म होने के बाद, अगर आपने व्यवहारवाद की मेरी वीडियो नहीं देखी है, बिहेवियरलिज्म की अगर वीडियो नहीं देखी है, तो उसको आप देख लीजिए, क्योंकि वो एक बेस वीडियो है, आपका बेस वहां से क्लियर हो जाएगा।
ठीक है, अब देख लेते हैं शास्त्रीय और आधुनिक तुलनात्मक राजनीति में क्या अंतर है। Classical comparative politics and modern comparative politics या कंटेम्प्रेरी मॉडर्न पॉलिटिक्स में आ, क्या अंतर है। ठीक है, और ये क्वेश्चन कई बार पूछा जाता है कि इनमें से क्या क्लासिकल Comparative Politics का पार्ट है, क्या क्या Comparative Politics ट्रेडिशनली पढ़ाया जाता था और कौन सा पार्ट मॉडर्न पॉलिटिक्स के अंदर, Comparative Politics के अंदर शामिल किया गया है। तो यहाँ पे देखिए, जो शास्त्रीय परंपरा थी, जो क्लासिकल Comparative Politics का पॉलिटिक्स था, जिसका अध्ययन एरिस्टोटल ने किया, मॉन्टेस्क्यू ने किया, मैकियावेली ने किया और बहुत से ऐसे चिंतक हैं जिन्होंने शास्त्रीय परंपरा का अध्ययन किया, उन्होंने इतिहासवाद पर आधारित अध्ययन किया। यानी हिस्ट्री के आधार पर कि इंग्लैंड की हिस्ट्री ऐसी थी, इंडिया की हिस्ट्री ऐसी थी, अमेरिका की हिस्ट्री ऐसी थी, यूनान की हिस्ट्री ऐसी थी और इतिहास इस तरीके से इवॉल्व हुआ है। तो उन्होंने क्या है, हिस्टोरिकल अप्रोच को यूज किया है। और जबकि आप आधुनिक परंपरा की अगर बात करते हैं तो इन्होंने अनुभवात्मक अध्ययन किया है, इन्होंने क्या है, बिहेवियरल स्टडी की है। ठीक है, बिहेवियरल स्टडी, बिहेवियरल स्टडी के अंदर बहुत सी चीज़ें आ जाती है। तभी मैं आपको यहाँ पे एक बार कहना चाहूँगा, 20 मिनट की वीडियो व्यवहारवाद की आपने एक बार देख लेना है उसको, क्योंकि यहाँ पे 20 मिनट अगर मैं व्यवहारवाद पे बोलने लगा तो लेक्चर बहुत लंबा हो जाएगा। ठीक है, जो शास्त्रीय परंपरा थी वो संस्थानात्मक कानूनी उपागम के ऊपर आधारित थी, यानी उन्होंने क्या है, इंस्टीट्यूशंस का अध्ययन किया, उन्होंने एक देश के संसद का दूसरे देश के संसद, संसद के साथ कंपेयर किया, एक देश के प्रधानमंत्री का दूसरे देश के प्रधानमंत्री के साथ कंपैरिजन किया। ठीक है, और ये कानूनी अध्ययन था, यानी कानून किस तरीके से बनाए जाते हैं, लीगल जो इंस्टीट्यूशंस है वो किस प्रकार से फंक्शन करते हैं किसी भी स्टेट के अंदर। उसके बाद तीसरा पॉइंट आप देखोगे, इसका क्षेत्र अत्यंत संकुचित था। क्षेत्र इसका संकुचित था। संकुचित का मतलब क्या होता है कि बहुत ही नैरो था इसका क्षेत्र, ये सिर्फ इंस्टीट्यूशंस तक ही स्टडी करता था। ये प्रेशर ग्रुप वगैरह जो होते हैं या फिर जो सामाजिक ग्रुप होते हैं, सिविल सोसाइटी होती है, उसका इसने कहीं पर भी अध्ययन नहीं किया, इसलिए इसको संकुचित कहा जाता है। उसके बाद ये क्या है, यूरोसेंट्रिक था, सिर्फ यूरोप का ही अध्ययन इसके अंदर किया जाता था। नॉन यूरोपियन कंट्रीज आपके जो है, आप एशिया है, अफ्रीका है, आपका जो आ, अमेरिका देखते हैं, इवन उसका भी लैटिन अमेरिका, उसकी भी स्टडी नहीं की गई थी। तो ये यूरोसेंट्रिक रहा। उसके बाद विकसित देशों का ही अध्ययन इसमें शामिल किया गया था। तो ये था शास्त्रीय परंपरा की जो प्रमुख विशेषताएँ। अब आधुनिक परंपरा के अंदर आप देखोगे तो ये अनुभवात्मक अध्ययन के ऊपर फोकस करता है। ये राजनीति को क्या है, राजनीति को एक प्योर साइंस बनाने की कोशिश करता है, जिसके लिए इन्होंने व्यवहारों का अध्ययन किया कि एक देश के नागरिक किस प्रकार से अपने नेता को चुनते हैं, वोटिंग जो बिहेवियर है। फॉर एग्जाम्पल हम यहाँ पे अगर इंडिया के इलेक्शन की बात करें तो व्यवहारवाद जब उसकी स्टडी करेगा तो लोग देखोगे तो उसमें जो चिंतक है वो देखेंगे कि लोग किस प्रकार से अपने नेता को चुनते हैं, उनके व्यवहार को क्या-क्या चीज़ें प्रभावित करती है, क्या लोग जाति के आधार पे एकत्रित हुए हैं, क्या उनके व्यवहार में जातिवाद है, क्या उनके व्यवहार में धार्मिक रिलीजियस एक्टिविटी है। तो इस तरीके से क्या है, बिहेवियरल अध्ययन के ऊपर इन्होंने फोकस किया। उसके बाद आप देखते हैं अनुभवात्मक का मतलब होता है अनुभव के आधार पे जो चीज़ें देखी जाती है। उसके बाद इन्होंने व्यवहारिक, यहाँ पे थोड़ा सा आपने क्या है व्यवहारिक और अनुभव, इंपीरिकल एंड बिहेवियरल में थोड़ा सा आपने इसको करेक्ट कर लेना है। अनुभवात्मक का मतलब होता है जो अनुभव के आधार पे आ, काम करता है, और व्यवहारिक का मतलब होता है जो व्यवहारों को चेक करता है। तो थोड़ा सा ऊपर नीचे ये हो गया, तो इसको आपने थोड़ा सा मैनेज कर लेना है। उसके बाद आप देखते हैं जो मॉडर्न पॉलिटिक्स, Comparative Politics है, उसका क्षेत्र बहुत ज़्यादा व्यापक है, क्योंकि हर चीज़ को आज का जो Comparative Politics है वो कवर करता है। जब हम स्कोप की बात करेंगे तो उसको यहाँ पे हम देखेंगे। उसके बाद हम देखते हैं सार्वभौमिक अध्ययन। सार्वभौमिक अध्ययन का मतलब है यूनिवर्सल, सार्वभौमिक का मतलब है यूनिवर्सल स्टडी करता है, सभी चीज़ों की स्टडी करता है, सभी देशों की स्टडी करता है, ना कि ये यूरोप केंद्रित या फिर संकुचित क्षेत्र इसका नहीं है। ठीक है, ये सार्वभौमिक अध्ययन करता है और इसके अंदर क्या है, विकासशील देशों का भी अध्ययन शामिल है। ये विकसित देशों का तो अध्ययन करता ही है मॉडर्न, साथ ही साथ विकासशील देशों का अध्ययन भी इसमें शामिल किया गया है। तुलनात्मक राजनीति की प्रकृति, प्रकृति का मतलब होता है नेचर। अब यहाँ पे लोग बहुत से कंफ्यूज हो जाते हैं कि प्रकृति, नेचर, ये आखिर पूछना क्या चाहते हैं। अगर मैं बोलूं कि आपकी प्रकृति कैसी है, मनुष्य की प्रकृति कैसी है, तो मनुष्य की प्रकृति के ऊपर बहुत से काम हुए हैं। कुछ लोग बोलते हैं मनुष्य प्रकृति से बहुत ही शांत है, जैसे कि रूसो। हॉब्स कहेगा मनुष्य प्रकृति से बहुत ही झगड़ालू है, बहुत ही क्रूर है, उसके अंदर प्रेम नाम की कोई चीज ही नहीं है। ठीक है, उसके बाद एक तीसरे तरीके के लोग आते हैं जो कहते हैं कि मनुष्य की जो प्रकृति है वो क्रोधी भी है, साथ ही साथ उसके अंदर लव, उसके अंदर लोगों के लिए सहानुभूति, इस तरीके की चीज़ें भी है। तो ये आप देखते हैं वो होता है नेचर। अब Comparative Politics के नेचर की अगर मैं बात करूँ तो इसको समझने के लिए क्या है, इसको समझने के लिए दो प्रकार के आप देखते हैं, दो प्रकार प्रकार के उपागम या अप्रोच यूज की जाती है। पहला है तुलनात्मक राजनीति का लंबात्मक दृष्टिकोण, वर्टिकल दृष्टिकोण। वर्टिकल दृष्टिकोण का मतलब होता है इस तरीके से, ये होता है वर्टिकल। दूसरा होता है आपका हॉरिजॉन्टल अप्रोच। हॉरिजॉन्टल होता है इस तरीके से स्टडी करना, ठीक है। अब इसको मैं आपको एक बार समझा देता हूं। इस दृष्टिकोण के द्वारा, ये जो आपका लंबात्मक या वर्टिकल दृष्टिकोण है, इस दृष्टिकोण के द्वारा किसी देश में स्थित विभिन्न स्तरों पर स्थापित सरकारों को, सरकारों और उनको प्रभावित करने वाले तथ्यों का अध्ययन किया जाता है, जैसे राष्ट्रीय सरकार, प्रांतीय सरकार और स्थानीय सरकार। तो मैंने आपको बताया वो ये जो आपका वर्टिकल होता है, वर्टिकल होता है इस तरीके से, यानी जैसे फॉर एग्जांपल ये आपका क्या है, इंडिया है, इसको आप इंडिया मान लीजिए, ये आपका इंडिया है, ठीक है, ये आपका इंडिया है। इंडिया का गहराई से अध्ययन करना, यानी नीचे की ओर आ रहा है, ऊपर से लेके नीचे की ओर, एक ही देश के अंदर गहराई से अध्ययन करना, वहां पे सेंटर की सरकार का अध्ययन करना, सेंटर के साथ साथ राज्यों के साथ उसकी तुलना करना, सेंटर और राज्यों की तुलना करना, यहाँ पे महाराष्ट्र की सरकार की तुलना आप बंगाल के सरकार के साथ करना, हिमाचल के सरकार की तुलना आपने यहाँ पे केरल की सरकार के साथ करना, केरल की तुलना आपने कश्मीर के साथ करना, यानी एक देश के अंदर ही जब आप अंदर की ओर जाते हैं, नीचे की ओर डीपली स्टडी करने की कोशिश करते हैं, तो उसे कहा जाता है वर्टिकल अप्रोच, ठीक है। दूसरा आपका होता है अम्बात्रीय या फिर हॉरिजॉन्टल अप्रोच। इसमें हम एक राष्ट्रीय सरकार का दूसरी राष्ट्रीय सरकार के साथ तुलनात्मक अध्ययन करते हैं। फॉर एग्जाम्पल ये आपका इंडिया है, ठीक है, ये आपका इंडिया है और ये आपका अमेरिका है। इन देशों के साथ क्या है, एक दूसरे की तुलना करना, तो ये लंबात्मक दृष्टिकोण कहा जाता है, ठीक है। और इसको थोड़ा और आगे डिटेल में हम समझते हैं। आ, मतलब जो Comparative Politics है, Comparative Politics का क्या है, दो प्रकार का नेचर है। इसका नेचर दो प्रकार का है, या तो ये एक देश के अंदर स्टडी करता है कंपैरेटिवली, या फिर ये कई देशों के साथ स्टडी करता है। तो दो ही प्रकार का इसका आ, आ, प्रकृति आप कह सकते हैं। और इसको हम डिटेल में आप देखते हैं नेचर ऑफ Comparative Politics और क्या-क्या चीज़ें इसके अंदर हम आ, कवर कर सकते हैं।
तुलनात्मक राजनीति के स्वरूप को मैं आपको पहले ही बता चुका हूँ, वर्टिकल और हॉरिजॉन्टल के आ, में बांटा जाता है, जिसके आधार पर इसकी निम्नलिखित विशेषताएँ देखी जाती हैं। दोस्तों तुलनात्मक राजनीति के स्वरूप को आ, आ, सबसे पहले अगर हम इसकी बात करें तो पहला है विश्लेषणात्मक और व्यवहारिक अध्ययन, यानी Comparative Politics प्रकृति से कैसा है, प्रकृति से ये विश्लेषणात्मक है और ये क्या है, बिहेवियरल स्टडी के ऊपर फोकस करता है। विश्लेषणात्मक का मतलब है ये एनालिसिस करता है एक देश की सरकार का दूसरे देश की सरकार के साथ, और बिहेवियरल स्टडी इसमें की जाती है। औपचारिक ढांचों का तुलनात्मक अध्ययन, औपचारिक ढांचे होते हैं जैसे कि औपचारिक पद होते हैं किसी देश के अंदर, आ, ये हमारा पार्लियामेंट एक औपचारिक ढांचा है, हमारा जो सुप्रीम कोर्ट है ये एक औपचारिक ढांचा है। तो Comparative Politics नेचर से क्या है, ये इनकी भी स्टडी करता है, जो आपके ढांचा होते हैं औपचारिक ढांचे, ठीक है। इसमें विधायिका, कार्यपालिका, न्यायपालिका, नौकरशाही आदि प्रणाली होते हैं जो कि औपचारिक ढांचे कहलाते हैं। विकासशील समाजों के अध्ययन पर बल, भारत जैसे विकासशील देशों के अध्ययन के ऊपर भी इसमें बल दिया जाता है। मूल्य मुक्त अध्ययन, तो Comparative Politics का जो आधुनिक युग में उदय हुआ है वो बेसिकली इसीलिए हुआ है, ये मूल्य मुक्त आ, बनाना चाहता था राजनीति को। और ये चीज़ आपके लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, रिसर्च के अंदर भी आपसे पूछी जाती है कि मूल्य मुक्त का क्या मतलब हुआ, वैल्यू फ्री पॉलिटिक्स का मतलब क्या हुआ। फॉर एग्जाम्पल, मैं एक Political Scientist हूँ, मैं एक Political Scientist हूँ और मैं स्टडी कर रहा हूँ आ, किसी देश के अंदर आ, दंगों के ऊपर, किसी देश के अंदर कुछ दंगे हुए हैं और मैं हूँ एक हिंदू, मैं एक हिंदू हूँ और एक देश के अंदर हिंदू और मुस्लिम दंगे हुए हैं। तो ये जो नीरज है, नीरज एक इसके जो वैल्यूज है, इसके जो मान्यताएँ हैं, वो क्योंकि नीरज हिंदू परंपरा के आधार पे पनपा है और उसके आधार पे सोशलाइजेशन मेरी हुई है और मैं हिंदू मुस्लिम के ऊपर क्या है स्टडी कर रहा हूँ जो दंगे हुए हैं। तो यहाँ पे क्या होगा, क्योंकि मैं हिंदू परवरिश मैं पला बढ़ा हूँ तो मेरी यहाँ पे बायसनेस आ सकती है मुसलमानों के प्रति कि मुसलमान हो सकता है गलत है, इन्हीं की वजह से दंगे हुए हैं, मेरे दिमाग में एक चीज़ आ सकती है, ठीक है, आ सकती है ना। और अगर ऐसी चीज़ मेरे दिमाग में आई तो मैं कभी भी अच्छा कंक्लूजन नहीं निकाल सकता। इसीलिए जो आपका कंटेम्प्रेरी या आधुनिक तुलनात्मक राजनीति है, जिसे व्यवहारवाद भी कहा जाता है, उसने कहा कि राजनीति को हमें वैल्यू फ्री बनाना पड़ेगा, जो पॉलिटिकल साइंटिस्ट होंगे उन्हें हमें वैल्यू फ्री बनाना पड़ेगा, तभी हम एक्चुअल स्टडी कर पाएँगे। अगर मेरे दिमाग में ये हिंदू हिंदू रहेगा तो मैं इसी के पक्ष में अपना कंक्लूजन को निकालूँगा, तो इसलिए मुझे क्या है, वैल्यू फ्री होना पड़ेगा, और ये मोस्ट इंपॉर्टेंट यहाँ पे पॉइंट था। उसके बाद अगर प्रकृति की इसकी बात करें तो इसका जो नेचर है वो थियोटिकल, इसका नेचर है, ये सिद्धांत निर्माण की खोज में लगा रहता है और इस, इसके द्वारा बहुत से सिद्धांतों को खोजा भी गया जिनको हम आगे डिटेल में पढ़ेंगे। स्कोप ऑफ Comparative Politics, यानी स्कोप का मतलब होता है क्षेत्र, कि किन किन क्षेत्रों में तुलनात्मक राजनीति यूजफुल हो सकती है, किन किन क्षेत्रों में तुलनात्मक राजनीति के द्वारा अध्ययन किया जाता है। तो सबसे पहले यहाँ पे देखिए, ये तीन आधारों पे इसको डिवाइड किया है। राजनीतिक गतिविधियों का अध्ययन, दूसरा अनेक क्यों का अध्ययन, और तीसरा है राजनीति, राजनीतिक शक्ति का अध्ययन। तो सबसे पहले देखिए राजनीतिक गतिविधियों का अध्ययन। Comparative Politics के अंदर जितनी भी पॉलिटिकल एक्टिविटीज होती है, वो चुनाव से रिलेटेड हो, वो इंपीचमेंट से रिलेटेड हो, वो आपकी, जो, जो आपके, जब आपके चुनाव होते हैं, जो कंपेन होते हैं वो उससे रिलेटेड हो, तो जितनी भी पॉलिटिकल गतिविधियाँ होती है उसका इसके अंदर अध्ययन किया जाता है। उसके बाद अनेक क्यों का अध्ययन, यानी तुलनात्मक राजनीति में अनेक क्यों होते हैं जिसका अध्ययन तुल-, तुलनात्मक राजनीति में किया जाता है। जैसे कि 1917 में समाजवादी क्रांति रूस में क्यों हुई, आतंकवाद क्यों विकसित हुआ, इस देश के अंदर गरीबी क्यों आई, इस देश के अंदर बेरोजगारी क्यों आई, ठीक है। तो ये क्या है, अनेक क्यों का अध्ययन Comparative Politics के द्वारा किया जाता है। और उसके बाद राजनीतिक शक्ति का अध्ययन किया जाता है। जितनी भी आपकी पॉलिटिकल पावर्स है, इकोनॉमिक पावर है, इकोनॉमिक और पॉलिटिकल पावर का रिलेशन है, यानी पावर का जो कॉन्सेप्ट है वो सारा का सारा इसके अंदर स्टडी किया जाता है, ठीक है। उसके बाद आप देखते हैं समूह का अध्ययन। चौथा जो आपका है वो है समूह का अध्ययन। कई प्रकार के ग्रुप होते हैं, कुछ, आ, सरकारी ग्रुप होते हैं, कुछ गैर सरकारी ग्रुप होते हैं, कुछ एनजीओ होते हैं, कुछ इंटरेस्ट ग्रुप होते हैं, सिविल सोसाइटी होती है। इन सभी का अध्ययन क्या है, Comparative Politics का के अंदर किया जाता है। तो ये भी एक प्रकार का इसका क्षेत्र है। उसके बाद राजनीतिक प्रणालियों का तुलनात्मक अध्ययन। प्रणालियाँ, पॉलिटिकल सिस्टम जो होते हैं, इंडिया का पॉलिटिकल सिस्टम है, डेमोक्रेटिक पॉलिटिकल सिस्टम है, यहाँ पे पार्लियामेंट्री सिस्टम को अपनाया गया है। उसी तरीके से अमेरिका का हम देखते हैं डेमोक्रेटिक पॉलिटिकल सिस्टम है, लेकिन प्रेसिडेंशियल सिस्टम अपनाया गया है। इंग्लैंड के अंदर मोनार्की अपनाई गई है, ठीक है। तो इस तरीके से क्या है, तुलनात्मक अध्ययन किया जाता है विभिन्न राजनीतिक प्रणालियों का। पॉलिटिकल कल्चर का भी इसमें अध्ययन किया जाता है। 1960 के बाद पॉलिटिकल कल्चर का अध्ययन किया जा रहा है Comparative Politics के तहत, ठीक है, क्योंकि जो राजनीतिक संस्कृति होती है वो किसी भी देश के अंदर जो शासन प्रणाली है उसको बहुत ज़्यादा प्रभावित करती है। उसके बाद आप देखोगे राजनीतिक समाजीकरण की प्रक्रिया। राजनीतिक समाजीकरण यानी पॉलिटिकल सोशलाइजेशन किस देश के अंदर किस तरीके से हुआ है, किस तरीके से होता है और किस तरीके से राजनीतिक मूल्य एक पीढ़ी से दूसरी पीढ़ी को स्थानांतरित किए जाते हैं, वो इसमें स्टडी की जाती है। उसके बाद लोगों की सहभागिता, पॉलिटिकल पार्टिसिपेशन किस देश के अंदर कैसी है, क्या-क्या चीज़ें पॉलिटिकल पार्टिसिपेशन को प्रेरित करती है, कौन-कौन सी डिमोरलाइज करती है, उन सभी का इसके अंदर अध्ययन किया जाता है। उसके बाद राजनीतिक प्रक्रियाएं, ये तो मैं आपको पहले ही बता चुका हूं, राजनीतिक जो प्रोसेस होती है उसका भी इसके अंदर अध्ययन किया जाता है। राजनीतिक दलों का अध्ययन Comparative Politics, Politics में शामिल किया गया है। गैर राजनीतिक तथ्यों, गैर राजनीतिक तथ्यों जैसे गरीबी, बेरोजगारी, धर्म, जाति, नस्ल इत्यादि का अध्ययन, क्योंकि ये गैर राजनीतिक है लेकिन इसका राजनीति के ऊपर प्रभाव पड़ता है, इसलिए इसका भी इसके अंदर अध्ययन किया जाता है। और उसके बाद सरकारों का तुलनात्मक अध्ययन, इसमें सरकारों का तुलनात्मक अध्ययन किया जाता है, जैसे कि अरस्तु ने एक सौ अट्ठावन देशों के संविधानों का, सरकारों का अध्ययन किया था। कंक्लूजन, तुलनात्मक राजनीति से जुड़े प्रमुख विचारक और उनकी पुस्तकें अक्सर एग्जाम में पूछी जाती है, अतः उन्हें क्रम में याद करना आपके लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। तो ये जैसे आर्थर एफ बेंटले की हो गई, लासवेल की बुक हो गई, मोंटेस्क्यू की बुक हो गई, ठीक है। तो ये Comparative Politics, Politics में अक्सर पूछी जाती है। तो वैसे तो मैं इस, इन, इन बुक्स को जो मेरे, अ, सिंगल लाइनर का जो कोर्स है उसमें कंप्लीट कवर कर चुका हूँ, फिर भी आपने जितने मैंने थिंकर आपको बताए उनकी बुक्स आपने एक बार देख लेनी है। और उसके बाद शास्त्रीय और आधुनिक तुलनात्मक राजनीति की प्रकृति से अक्सर प्रश्न पूछे जाते हैं कि ट्रेडिशनल Comparative Politics और मॉडर्न Comparative Politics में क्या अंतर है, उनकी, अ, जो पद्धति थी, पद्धति थी, जो उनके मेथड थे, उसमें किस प्रकार से डिफरेंस पाया जाता है, और वहाँ से अक्सर क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। तो दोस्तों ये था आज का लेक्चर जो कि इंट्रोडक्शन, अ, के ऊपर था। I hope आपको अच्छा लगा होगा। Thank you, thanks for watching.